मुगर्च शैंशा अकबर के नो रतों में से एक मुबारक भी थे वो अकबर के इंतहाई मकरण थे और शाह को कीमती मशुरे देने में अपनी मिसाल आप थे अकबर ने ये हवैली उन्ही के नाम पर उनके लिए बुनवाई और इसका राम मुबारक हवैली रखा तब से अब तक ये मुबारक हवैली के नाम से जानी पहचानी और फुकारी जाती है हर साल अजबर अजिर भटाला अनों के यों में शायदत पर 21 रमजानों मुभार्ग को इसी हवैली से जायरत बरामद होती है उस रोज मुभारख हवैली मरज्जा एक खलाइक बन जाती है मुबारक हवेली की जोंशी तारी है बहुत बड़ी मजबी लियाद से जोंशाना बहुत ज़ादा एहमियत की आमिल है यहां से मरकली जलूश निकलता हज़त अलीगी की शहादत का मुबारक हवेली उनकी जाहिदात में शामिल कर दी गई फिर इसकी मल्कियत नुआप खदायत अलीगां से घोती हुई उनके बच्चों तक पहुंची इसी हवेली से खजरत अलीगी स्यारत का लाइसेंस खान बहादर नुआम मुहम्मद ली खान ने उनिस सो सताइस में हासिल किया जिनकी एहले बैद के लिए खिदमात सदा याद रखी जाएंगी मुवारक हवेली शायर के गुंजान अबाद इलाखे में पूरे करोवफार के साथ एस्ताना है एहले मुहला इस सोवेली के मजबी और तारीखी मकाम से पूरी तरह आगा है वो जब भी यहां से गुजरते हैं उनकी निगाहें अद्वो इतराम से जुक जाती है कैमरामें सेयर मिराज के साथ अफ्तर हयाद सिदी 42